हेलो दोस्तों, Gate Smashers में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ Introduction to PL/SQL। और ये वीडियो एक्चुअल में बहुत सारे स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट आ रही थी, उनके कमेंट्स आ रहे थे, मेल्स भी आ रही थी कि एक बार आप इसके ऊपर इंट्रोडक्टरी वीडियो जरूर बना दें। एक्चुअल में ये पोर्शन जो है वो गेट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि गेट में SQL important है, लेकिन अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जो है जैसे KVS का एग्जाम है, DSSSB का एग्जाम है, या फिर अगर आप कोई भी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बात करें जहां पे SQL जो है वो मेन पोर्शन रहता है, लाइक oracle सर्टिफिकेशन की भी अगर आप बात करो, और इवन 11th 12th में भी अब तो SQL का पोर्शन है, तो वहां पे भी आपको बेसिक PL/SQL जो है वो कहीं ना कहीं आ जाती है। तो इसीलिए ये वीडियो में मैं introduction to PL/SQL explain करने जा रहा हूं। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले PL/SQL का यहाँ पे मतलब क्या है? Procedural SQL। Procedural SQL मतलब कि जो हम नॉर्मल SQL पढ़ते हैं, स्ट्रक्चरल क्वेरी लैंग्वेज। अब ये स्ट्रक्चरल क्वेरी लैंग्वेज जो है वो बाय डिफॉल्ट किस नेचर की है? वो है declarative, that is declarative in nature. Declarative का मतलब क्या है कि वो लैंग्वेज जहां पे हम एक्सप्लेन करते हैं या जहां पे हम लिखते हैं what to do, सिर्फ हम ये लिखते हैं what to do, but how to do it वो हम मेंशन नहीं करते। वो हम मेंशन क्यों नहीं करते? क्योंकि हमने सिर्फ ये फाइंड आउट करना है कि मेरे को क्वेश्चन लाइक टेबल दी है, टेबल के ऊपर मुझे नेम फाइंड आउट करना है, सैलरी फाइंड आउट करनी है, या मुझे कोई ना कोई पर्टिकुलर डिटेल फाइंड आउट करनी है। तो हम एक सिंगल क्वेरी में, आपने जितनी भी मैक्सिमम SQL की क्वेरी देखी होंगी वो कहीं ना कहीं एक या दो लाइन में कंप्लीट हो जाती है। लेकिन अब हम उसमें डाल रहे हैं programming का फ्लेवर। programming का फ्लेवर मतलब जैसे हम सी programming में करते हैं, फंक्शन डिक्लेयर करते हैं, फंक्शन की डेफिनेशन देते हैं, प्रोसीजर्स बनाते हैं, ट्रिगर्स हैं, यहाँ पे हमारे पास cursors हैं, ये सारे जो पॉइंट्स हैं वो हम अब SQL के अंदर डाल रहे हैं। और वो SQL के अंदर डालने के बाद आप कह सकते हो कि ये एक एडवांस SQL का पोर्शन है और उसको नाम दे दिया PL/SQL, that is procedural SQL। तो अब ये क्या बन गई? ये डेक्लेरेटिव प्लस प्रोसीजरल, मतलब अब इसमें what to do and how to do दोनों ही आप यहां पे एक्सप्लेन करने जा रहे हो। मतलब how to do का मतलब क्या है, जैसे आपने फंक्शन मतलब सम ऑफ टू नंबर्स निकालना है। अब सम ऑफ टू नंबर्स निकालने के लिए आपने डिक्लेयर कर दिया, let's say ए कर दिया, बी डिक्लेयर किया, उनको वैल्यूज दे दी। लेकिन अब आपको how to do मतलब आपको एक फंक्शन बनाना पड़ेगा, एक कहीं ना कहीं आपको डेफिनेशन देनी पड़ेगी, like c is equal to a plus b, और आपने c को क्या कर दिया, प्रिंट कर दिया। अब प्रिंट कर दिया c को तो आउटपुट क्या आएगी, दोनों का एडिशन। तो यानी आप what to do and how to do दोनों ही एक्सप्लेन कर रहे हो, तो वो बन जाती है आपकी प्रोसीजरल SQL। और इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक आते हैं? इसके अंदर टॉपिक आते हैं आपके function, procedure, trigger and cursor, जिनमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके प्रोसीजर एंड ट्रिगर, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है, क्योंकि कहीं ना कहीं इनके ऊपर क्वेश्चन जो है वो सबसे ज्यादा आ जाते हैं। फंक्शन और प्रोसीजर में कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, सेम ही वर्किंग है, बस उनका सिंटेक्स का जो है वो थोड़ा सा डिफरेंस है। लेकिन अगर हम बात करें कोई भी PL/SQL block की, हम इसको PL/SQL block या PL/SQL code भी बोल देते हैं। देखो SQL में जब भी आपको क्वेश्चन आएगा वो आता है ऐसे, write a query, write a query, आपको कहीं ना कहीं बाद में कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछ लेंगे, लेकिन हमेशा स्टार्ट कैसे होगा, write a query to find this, write a query to find this. लेकिन यहां पे आपको क्वेश्चन आएगा राइट अ PL/SQL code या राइट अ प्रोग्राम। मतलब अब हम आगे programming के ऊपर कहीं ना कहीं अब आपको प्रोग्राम लिखने पड़ेंगे, like sum of two number, Fibonacci series है, आपको पैटर्न बनाने, कोई भी इस टाइप के क्वेश्चन जो हम नॉर्मल सी वगैरह में करते हैं, सी programming में करते हैं, वही क्वेश्चन अब आप कर सकते हो SQL के अंदर, और वो बन गई आपकी PL/SQL। और जो भी कोड है, मतलब जो भी ब्लॉक होगा PL/SQL का, उसको हम बेसिकली तीन पोर्शंस में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला पोर्शन आपका डिक्लेरेशन, जहां पे हम डिक्लेयर करते हैं, जैसे वेरिएबल्स को हम सिंपली सी में डिक्लेयर करते हैं, इंट ए इंट बी, ऐसे ही यहां पे हम डिक्लेयर करते हैं। लेकिन डिक्लेयर करने का तरीका यहाँ पे उल्टा है, मतलब पहले वेरिएबल का नाम, फिर आपको डेटा टाइप देना है, a int b int char है, वेर कैर है, उसके अलावा हमारे पास नंबर है, कोई भी डेटा टाइप, कोई भी वेरिएबल आप डिक्लेयर करना चाहते हो तो सबसे पहले जो PL/SQL का कोड होगा उसमें पहले आपको डिक्लेरेशन जो है वो करनी है। उसके बाद आता है हमारे पास executable code. Executable code का मतलब है कि आपको अब एग्जीक्यूट क्या करना है। जैसे मतलब अगर सम ऑफ टू नंबर्स हम करें तो सम ऑफ टू नंबर्स में मैंने डिक्लेयर कर दिया, सबसे पहले डिक्लेयर करके हम स्टार्ट करते हैं, like a int b int, इस तरीके से मैंने दो वेरिएबल ले लिए, या एक और ले लेते हैं, let's say c int, declare कर दिया। अब इसके बाद एग्जीक्यूटेबल कोड, एग्जीक्यूटेबल कोड हमेशा स्टार्ट होता है बिगिन से। उसमें जैसे हम नॉर्मल ब्रैकेट्स देते हैं इस तरीके से, यहां पे हम लिखते हैं बिगिन और एंड। एग्जीक्यूटेबल कोड जो है वो बिगिन और एंड के बीच में लिखते हैं, तो बिगिन कर दिया और बिगिन में हमने लिख दिया let's suppose ए की वैल्यू हमने डाल दी 10, बी की वैल्यू हमने डाल दी 20 और सी लिख दिया a plus b, c is equal to a plus b। और ये कॉलन हम यहाँ पे लिखते हैं वैल्यू को पास करने के लिए। अगर हम नॉर्मल इक्वल टू लिखेंगे, नॉर्मल इक्वल टू यहाँ पे क्या है, असाइनमेंट की तरह काम करेगा, लेकिन अगर हमने यहाँ पे वैल्यू पास करनी है, वैल्यू अगर पास करनी है तो वहां पे हमें देना पड़ेगा colon is equal to. Normal equal to हम यूज करते हैं दो चीजों को कंपेयर करने के लिए, इक्वल है या इक्वल नहीं है। तो ये जो है वो बेसिक सा कोड जो है वो आपको इस तरीके से हम लिखते हैं। डिक्लेरेशन पोर्शन है, उसके बाद आपका एग्जीक्यूटेबल कोड है जिसमें हम बिगिन और एंड के बीच में जो भी लाइन मुझे एग्जीक्यूट करनी है वो हम यहां पे लिखते हैं। और थर्ड है यहां पे exception handling. Exception handling, exception handling मतलब एरर, कोई भी अगर आपको एरर रेज करवानी है, मैनुअल अगर आपको कोई एरर रेज करवानी है तो वो एरर जो है वो जैसे डिवाइड बाय जीरो एरर है, तो ये एरर्स वगैरह आप यहाँ पे एक्सेप्शन हैंडलिंग पोर्शन में यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। कोई भी PL/SQL programme लिखोगे उसमें कहीं ना कहीं आपको इन तीन पोर्शंस के बारे में ही कोड में लिखना पड़ेगा। तो ये एक बेसिक से इंट्रोडक्शन है PL/SQL का, और इसमें अगर हम नेक्स्ट जो है वो प्रोसीजर्स के बारे में डिस्कस करेंगे in the next video. Thank you.